गेस कल वाले वीडियो के नीचे एक वीवार ने कमेंट किया कि आपने जो पिछे ये लगा रख है वो पिछे जो 21 डेज चेलेंज वाला तो उसके अंदर जो चेलेंज लिखा है उसकी स्पैलिंग में मिस्टेक है तो यहाँ पर जैसे कि हमने यह चैलेंज लिया था तो इसमें लिखा हुआ है 21 Days Video Challenge on RC17 Vlogs तो उन्होंने लिखा हुआ था कि आपकी चैलेंज की जो spelling है वो यहाँ पर गलत है तो यह जो spelling मिस्टेक है आप मैंने जानबुज के की थी यह देखने के लिए कि कोई व्यूवर इस चीज़ को notice करता है या नहीं तो आज था छटा दिन तो छटमे दिन व्यूवर्स को पता चला कि मैंने यहाँ पर यह मिस्टेक की है और यह देखकर काफी खुशी भी होई कि लोग इतना गोर से मेरे वीडियो को देखते हैं तो इसको अभी अपन सही कर देते हैं तो आप सभी को पता चली गया इसके बारे में तो अभी इसको correction कर देते हैं तो गैस यहाँ पर यह मैं अपने challenge की जो spelling है वो correct कर दी है तो पहले क्या किया था मैंने इसको interchange कर दिया था अपस में यानि A को इधर कर दिया था और E को इधर कर दिया था यह चेक करने के लिए कि आप इसे notice करते हैं या नहीं तो गैस जो हमारे मुहमद सलीम खान भाई और MS के vlogs हैं उन्होंने किया है हमारे साथ एक बहुत बड़ा दोका बात कुछ यूं थी कि कल भी उन्होंने वीडियो पोस्ट नहीं किया कल उनका वीडियो आना चाहिए था challenge वाला उन्होंने पिछले दो वीडियो डाले हैं challenge के जिनमें पहला challenge 5000 का दूसरा 10,000 का और तीसरा challenge 15,000 रुपीज प्राइस का उन्होंने पोस्ट करना था तो रूटीन के वाईस तो कल उन्होंने पोस्ट करना था कल हमने वेट किया एवनिंग तक तो नहीं किया उन्होंने पोस्ट और आज उन्होंने वीडियो डाला तो आज फिर हमारे साथ चीट कर लिया हम वेट कर रहे थी कि भाईया सबसे पहले उनका वेडियो देखें और वो जो 15,000 वाला challenge है उसे break करें प्राइस जितना ना जितना तो अलग बात है बट उस challenge को जितना जरूरी था हमारे लिए तो हुआ यूँ कि सुबह से वेट कर रहा था मैं वेट करता रहा करता रहा दोपैर में जाके उन्होंने वीडियो अपलोड किया और जैसे ही अपलोड हुआ मैंने स्टाटिंग से लेके last तक देखा उसमें उन्होंने वो जो 10,000 वारा challenge है उसमें एक लड़की विनर रही जो अपनने भी किया था अपनने तो 10 मिनट के अंदर वो वीडियो शूट किया था प्रैक्टिस वगरा सारा करके तो एक बार स्पून डाल पाए थे कप में उसका वीडियो का जो लिंक है वो उपर आए बटन में आ रहा है वहाँ जाकर आप देख सकते हैं तो उस लड़की ने जिसने वो चैलेंज जिता उसने वो स्पून उस कप के अंदर 11 टाइम एक मिनट के अंदर उसका अंदर उसने डाला का टाइम आज मिल रहा है क्योंकि डेली व्लोगिंग का सीन ये रहता है कि सुबह से लेकर शाम तक बीजी चलता है शडूल और शाम को तो बाई साब इतना टाइट होता है वीडियो को एडिट करना है उसका टाइटल है वो डिसाइड करना है कि क्या रहेगा उसका डिस्क् सुचा कि इतने टाइम में क्यों ना इस वीडियो का थोड़ा सा पार्ट एडिट कर लिया जाए एक और बात मेरे को समझ आ गई जो दूसरे ग्रीटर जो वीडियो अपलोड करते हैं व्लोग्स वगेरा बनाते हैं डेली व्लोगिंग करते हैं वो अगर एक दिन वीडियो तो हम पूरा शहर सर पे उठा लेते हैं कि आज वीडियो क्यों नहीं है तो अब जाके मुझे भी फील हो रहा है कि कितना हैक्टिक होता है डेली एक वीडियो प्रोवाइड कराना क्योंकि शूट भी करना है वीडियो आपको सोचना भी है टॉपिक क्या रहेगा और वो भी खास कर तब जब आपको सिरफ एक कमरे के अंदर रहना हो तो उस टाइम काफी डिफिकल्ट होता है वीडियो वगरा शूट करना तो अभी मेरे को ऐसास हो चुका है कि किस तरीके से डेली व्लोगिंग में कितना स्ट्रगल करना पड़ता है एड़ भी फिलाल अपन फटा फ घूम रहे हैं तो आपको बता दूं कि अगर बात करते हैं मसी ओवीडी 19 की रिपोर्ट की तो आज सुबह 10 बजे तक 940 केसिस कंफर्म हो चुके हैं और 29 डेट्स रिकोर्ड की गई हैं वहीं परसों यही आंगडा 640 पर था और आज एक दिन के अंतर के अंदर इतना भड़ चुका है तो सोचिए ये कहां तक जा सकता है लोग डाउन के बावजुद भी ये हालात है कुछ चुनिंदा लोग जो सड़कों पे घूम रहे हैं वो सब की मौत का करण बनने वाले हैं तो अगर भाई साब वो मानते हैं कहा सुनी से तो ठीक है वरना उन्हें मनाना पड़ मैं थोड़ा सरूडली बोल रहा हूं बढ़ ये फैक्ट है अगर हम उन्हें आज नहीं रोकेंगे तो कल फिर आप जानते ही हैं क्या होने वाला है पुलिस तो रोक ही रही है जहां कहीं भी अगर आप देखते हैं ऐसे लोगों को गुमते वे तो उन्हें रोकिये कुछ भी कीजिये चाए पीटिये चाए कहीं भी कुछ भी कीजिये बटुने रोकिये सडकों पे आने से ताकि जब भी वो सडक पे आएं तो चार बार सोचें कि भाई सडक पे नहीं जाना है जब तक लोक डाउन है सैनिटाइजर मास्क से कुछ नहीं होगा इसका एक ही इलाज है हाँ वो सेफटी का एक पार्ट जरूर है वो जरूरी है बट मैं ये कहना चाहूंगा कि अकेला हातों को सैनिटाइज करने से और मास्क लगाने से सी ओवीडी से नहीं बचा जा सकता सोशल डिस्टेंसिंग मै हमारे प्राइम मिनिस्टर भी इसी बात पर जोर दे रहे हैं और चाइना ने भी इसे ही फॉलो करके इस कंडिशन को ओवर कम किया है और हम सबको भी यही करना पड़ेगा जब तक अमरजैंसी ना हो मेडिकल अमरजैंसी ना हो अपनी जान पर ना बनाए उससे पहले गरसे बार निकलने के बारे में सोची भी मता कि आप कुछ समझदार है तो आज हमारा जो छटा दिन है वो भी कंप्लीट हो चुका है इसे हम कर देते हैं यहां से क्रोस तो यानि अब पिछे बचे हमारे पास 15 दिन नेट का यूज़े भी इतना बढ़ चुका है कि वीडियो अप स्पीड आएगी स्पीड पहली बात तो इस ताइम स्पीड आती ही नेट की क्योंकि काफी सारे यूज़र्स एक साथ यूज़ कर रहे हैं थोड़ा मुश्किल जरूर है बट हिमत नहीं हा रहेंगे हम अपनी अपने जो टार्गेट है 21 देस का उसे जरूर हम बीट करेंगे सो लास्ट में जो बातें गई उनको जरूर माइंड में रखिएगा एंड मिलते हैं आपको कल नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए अलवीदा लेते हुए जय हिंद जय भारत